Dear students, welcome back. Doctor Ram Manohar Lohia, उनके पॉलिटिकल थॉट को हम डिस्कशन कर रहे हैं और कैसे देखते हैं आप उन्हें? आपने शायद ये नारा सुना होगा, जिंदा कौमें पांच वर्ष इंतजार नहीं करती, दाम बांधो, खर्चा बांधो, लगान माफी, जाति तोड़ो। यदि नहीं सुना हो तो जान लीजिए, ये इस कर्मठ कर्मयोगी पॉलिटिकल एक्टिविस्ट, भारतीय ब्रांड के Socialism के प्रणेता Dr. Ram Manohar Lohia के नारे हैं, जो आज भी गूंजता है राजनीति के गलियारों में। और यदि आज कोई एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट या पॉलिटिकल थिंकर इंडिया के लिए सबसे अधिक रिलेवेंट है तो वो लोहिया जी हैं, इवन गांधी जी और अंबेडकर जी और नेहरू जी से ज्यादा, क्योंकि सबसे ज्यादा पॉलिटिकल पार्टी इंडिया में एक दर्जन से भी ज्यादा यदि कस्में खाती हैं तो वो लोहिया जी के विचारों की खाती हैं और उसी के रास्ते पे आगे बढ़ते हैं। हम लोग देखने की कोशिश करेंगे कि वो क्या सही वो अप्रोप्रिएट करते हैं कि वो रॉन्ग अप्रोप्रिएशन है, वो एक अलग बात है, लेकिन हम लोग इसको समझने की कोशिश करेंगे, लेकिन खास करके Socialism क्योंकि वही आपके सिलेबस में है, लेकिन फिर भी मैं आपको बहुत सारी बातें इनके बारे में बताऊंगा। So let us discuss political thoughts of Lohia, especially his Socialism. यदि हम पास्ट ईयर्स क्वेश्चन और सिलेबस देखें तो बहुत सिंपल सा है। लोहिया Socialism, मैंने तीन साल का क्वेश्चन लिया है, सिलेबस और क्वेश्चन दोनों मैंने DU से लिए हैं, अदर यूनिवर्सिटीज में भी सिमिलर क्वेश्चन आते होंगे। आप देख सकते हैं कि केवल जो है पूछे गए हैं नोट्स नोट्स नोट्स, तो कोई फुल क्वेश्चन है नहीं। अब तो वो यदि ओपन बुक सिस्टम होती है तो शायद इस पे क्वेश्चन ना आए। वैसे नोट्स जो है Socialism पे, उनके जो थॉट हैं कास्ट सिस्टम पे, और उनके जो फोर पिलर्ड स्टेट चौखंबा राज कहते हैं, ये सबको हम लोगों ने इस पे डिस्कस किया है। लेकिन सबसे ज्यादा समय मैंने Socialism पे दिया है क्योंकि इस पे आपको फुल क्वेश्चन आ सकता है और आपको जानना चाहिए। So this is about the past years question. यदि हम life and time Dr. Ram Manohar Lohia की देखें, बहुत क्विकली देखें तो उनका जन्म जो है तेईस मार्च उन्नीस सौ दस को अकबरपुर, अंबेडकर नगर डिस्ट्रिक्ट, उत्तर प्रदेश में हुआ था। एक मर्चेंट फैमिली में हुआ था। उनके फादर हीरा लाल लेकिन व्यवसाय से जो है टीचर थे, नेशनलिस्ट थे, नेशनल मूवमेंट में भाग लेते थे, तो बचपन से ही खून में उनके ये जो है एक तरह से रचा बसा हुआ होगा। वो एक ब्रिलियंट स्टूडेंट थे। एजुकेशन यदि उनका देखे, उन्होंने हाई स्कूल मुंबई से किया, वहां हीरालाल जी वहां शिफ्ट कर गए थे। इंटरमीडिएट उन्होंने बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी बनारस से किया। अंडर ग्रेजुएशन उन्होंने Vidyasagar college university of Calcutta से किया और पीएचडी उन्होंने अपने चॉइस से उन्होंने Humboldt Humboldt university Berlin Germany से किया, ना कि इंग्लैंड जहां से उनको ऑफर था। उन्होंने रिसर्च जो है नमक कानून जो इंडिया में था जिसपे कि गांधी जी ने दांडी मार्च किया था, उस पर उन्होंने किया। आप समझ सकते हैं गांधी फिलोसफी से कितने प्रभावित थे। उन्होंने अपने Socialism में गांधी के फिलोसफी को काफी स्थान दिया। उन्होंने अपनी शिक्षा जो है उन्नीस सौ तैंतीस में पूरी की और वो इंडिया लौट के आते हैं। उस समय का इंडिया क्या था जरा देखिए, पूर्ण स्वराज की घोषणा कांग्रेस ने कर दी थी, क्रिप्स मिशन आकर के फेल होके चला गया था, वर्ल्ड वॉर टू जो है वो शुरू हो चुका था, लोहिया जी पूरी तरह से इसमें शामिल हो चुके थे, जेल जाते थे, क्विट इंडिया मूवमेंट में भी वो जेल गए और उसके पहले भी वो जेल गए। और Socialism जो है उस समय के व्यवस्था, उस समय के पॉलिटिकल थॉट में वो एक ट्रेंड था, ट्रेंडी था, क्योंकि सोवियत रूस में जो है वो रिवोल्यूशन हो चुका था कुछ कुछ दशकों पहले, और एम एन रॉय ने इंडिया में कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना कर दी थी। नेहरू जी जो है वो सोशल डेमोक्रेसी या एक तरह से फैबियन Socialism के समर्थक हो चुके थे, तो एक काफी गांधी जी भी Socialism की बात करते थे, तो Socialism एयर में था। उसी डायलॉग में जो है लोहिया जी भी शामिल होते हैं। पॉलिटिकल कैरियर यदि उनका देखिए तो ये एक लगातार सोशलिस्ट पार्टी के घटन विघटन टूटना इस पे ही है किस तरह से, और अभी भी वो चालू है, उनके मरने के बाद भी सोशलिस्ट पार्टी का विकरण जो है एक तरह से टूटना, स्प्लिट होना, फिर मर्ज होना, ये लगातार चलता रहता है। ये इनकी नियति सोशलिस्ट पार्टी की इंडिया में है, ऐसा ही है। 1934 में देखिए तो कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी, उस समय कांग्रेस एक वटवृक्ष के समान था, कांग्रेस सिस्टम थी, उसके अंदर में ही एक कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी था, मतलब समझिए उसके अंदर में ही एक Socialism का एक ग्रुप है जिसको कि एम एन रॉय और कम्युनिस्ट लोग जो है उसको उनका दबदबा था, उसमें लोहिया शामिल होते हैं, उसमें वो अठारह महीने जेल में भी रहते हैं अपने एक्टिविटी के चलते। 1942 में वो जो है क्विट इंडिया मूवमेंट में भाग लेते हैं, जयप्रकाश नारायण जी के साथ वो दो साल तक लाहौर जेल में बंद रहते हैं। 1948 में जो है वो कांग्रेस सीएसपी को छोड़ देते हैं, क्योंकि उनकी मतलब कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी को छोड़ देते हैं क्योंकि उनके नेहरू जी से काफी डिफरेंस हो गए थे, वो सोशलिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया में शामिल हो जाते हैं। उन्नीस सौ बावन में वो सोशलिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया को मर्ज कर देते हैं किसान मजदूर प्रजा पार्टी में और बनाते हैं प्रजा सोशलिस्ट पार्टी पीएसपी। देखिए किस तरह से टूट टूटना और मर्जर होते रहता है। उसी साल में वो फेमस पचमढ़ी एमपी में है, वहां स्पीच देते हैं जो इतनी फेमस है, आप उसको सुन भी सकते हैं। उसमें काफी सारे विचार उनके Socialism के उभर के सामने आते हैं। 1956 में जो है वो अपनी पार्टी अलग बनाते हैं, वो पीएसपी से तोड़ करके वो सोशलिस्ट पार्टी लोहिया बनाते हैं। उन्नीस सौ बासठ में वो इलेक्शन लड़ते हैं नेहरू जी के अगेंस्ट में फूलपुर यूपी से, लेकिन हार जाते हैं। उन्नीस में पहली बार वो लोकसभा पहुंचते हैं बाई इलेक्शन को जीत के फर्रुखाबाद से, और वहां वो नोटिस किए जाते हैं एक एक्सेलेंट ओरेटर के रूप में जो नेहरू जी की बुराई करता है, बहुत ही एनालिटिकल वे में पूरा राष्ट्र उनको जानने लगता है, एक तरह का वो एंटी कांग्रेसिज्म के नायक बन जाते हैं, आइकन बन जाते हैं। 1965 में जो है अपनी वो सोशलिस्ट पार्टी लोहिया को मर्ज कर देते हैं संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी में, एसएसपी में। उन्नीस सौ सड़सठ में वो पहली बार लोकसभा का जनरल आम चुनाव जीतते हैं और वो एक सफल हो जाते हैं पहला नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट बनाने में उत्तर प्रदेश में, लेकिन इसके लिए उनको हाथ मिलाना पड़ता है भारतीय जनसंघ से, उस पर कई लोग क्वेश्चन करते हैं और सेम ईयर में उनकी मृत्यु हो जाती है।
एक बहुत बड़ा वॉइड छोड़ के वो चले जाते हैं। उसके बाद भी सोशलिस्ट मूवमेंट जो चलता रहता है। आज भी जो है दर्जनों पार्टी इंडिया में जो है उन्हीं की Socialism को आगे बढ़ाती हैं, जिसमें से कि समाजवादी पार्टी यूपी में हो, चाहे आरजेडी बिहार में हो, जनता दल यूनाइटेड या समता पार्टी जो पहले थी बिहार में, जेडीएस कर्नाटका में, बीजेडी उड़ीसा में, और कई कई पार्टी जनता के जितने घटक हैं वो, इवन एंटी कांग्रेसिज्म यदि आप देखिए तो बीजेपी जो कांग्रेस मुक्त भारत की बात करती है उसमें भी कहीं ना कहीं लोहिया जी के विचार हैं एंटी कांग्रेसिज्म के। उनका यदि बुक देखें तो सबसे इंपॉर्टेंट जो मुझे लगता है वो व्हील्स ऑफ हिस्ट्री 1955 में है, द कास्ट सिस्टम 1964 में है, मार्क्स गांधी और Socialism पे उन्होंने उन्नीस सौ तिरसठ में लिखा, एंड बहुत सारे हैं जो मैंने यहाँ पे दिया है और बहुत सारे मैं नहीं दे पाया हूँ, उसको आप देख सकते हैं। वो एक जर्नल निकालते थे मैनकाइंड नाम का, ये आपको ऑब्जेक्टिव एमसीक्यू में पूछ सकते हैं। उन्होंने ये भी पूछा सकता है कि उन्होंने लिबरेशन ऑफ गोवा में जो है पुर्तगाल से गोवा को मुक्त कराने के लिए उन्होंने आंदोलन किया था, इसलिए गोवा में उनकी बड़ी आदमकद प्रतिमा लगी हुई है, एक रोड का नाम भी उनके नाम पे रखा गया है। जैसा मैंने बताया कि नॉन कांग्रेसिज्म के तो बड़े नायक थे या आइकन थे। उनका जो है उनका सबसे बड़ा योगदान यदि जो है जिसपे कि हम लोग पूरी वीडियो में चर्चा करेंगे वो है उन्होंने एक unique different Indian version of Socialism दिया, भारत का अपना समाजवाद जो कि सोवियत कम्युनिज्म से अलग था, जो फेबियन Socialism से अलग था, सोशल डेमोक्रेसी से अलग थी, नेहरू जी के Socialism से अलग था, इवन गांधी जी के Socialism से अलग था। ये उनकी सबसे बड़ी देन है। So this was the life and time of doctor Ram Manohar Lohia. आइए सबसे पहले लोहिया जी के जो जाति व्यवस्था पे उनके क्या विचार थे वो समझने की कोशिश करते हैं। ये इसलिए भी जरूरी है कि उनकी समाजवाद के विचार को समझने में ये हेल्प करेगा। यहाँ पे मैं आपको उनकी जो काल चक्र या इतिहास चक्र, व्हील्स ऑफ हिस्ट्री का जो कॉन्सेप्ट है वो भी मैं बताऊंगा। उसमें भी दोनों ही चीजें निहित है, उनके जाति व्यवस्था के बारे में क्या उनकी सोच थी और Socialism की भी जो सोच है वो उस पर आधारित है। इन सबको हम लोग यहाँ पे देखेंगे। ये दो बुक जो हैं इसमें उनके विचार निहित हैं जिससे कि मैंने ये सब लिया है। उनका सबसे जो इंपॉर्टेंट आपको जानना चाहिए कि उन्होंने कास्ट को इंडिया से बाहर निकाल दिया। उन्होंने बोला कि केवल ये इंडियन सोसाइटी में कास्ट जैसी व्यवस्था नहीं होती है, ये दुनिया के हर समाज, हर देश में, हर काल में पाई गई है। यहाँ पे उन्होंने कास्ट को ना ऐसा इंडिया के कास्ट से अलग कर दिया। उन्होंने बोला कि देखो कास्ट ऐसा कोई भी सोशल व्यवस्था है जो हायरार्की पर आधारित है और क्लोज है, मतलब कि एक दूसरे लेवल में तुम जंप नहीं कर सकते। बस ये दो फीचर को उन्होंने कास्ट बोला। अब देखिए आपको याद होगा कि प्लेटो ने भी तीन तरह का उन्होंने क्लास बोला था, उसमें ओपननेस थी, एक दूसरे में जा सकते थे। लेकिन यदि वही समझ लो कि जो प्रोड्यूसर हैं, ऑक्सिलरी हैं और फिलोसफर किंग है, आपस में यदि रोटी बेटी का संबंध खत्म हो जाए तो कास्ट में बदल जाएगा। तो यही लोहिया जी का कहना था कि जब भी कोई समाज पीछे जाता है ना, रेट्रोगेट होता है, जब वो उसका प्रादुर्भाव मतलब उसका जो है पतन शुरू हो जाता है, तो उसका जो क्लास का जो हिरार्की होता है, समाज में हिरार्की तो हो गई ही, तो वो हिरार्की क्लोज हो जाती है और वो कास्ट में बदल जाती है। यही उनका बेसिकली कहना था व्हील्स ऑफ हिस्ट्री के तौर पे।
तो जैसा मैंने आपको बताया कि व्हील्स ऑफ हिस्ट्री नामक बुक में उन्होंने कास्ट सिस्टम को डी इंडियनाइज कर दिया, उसको इंटरनेशनल बना दिया। उन्होंने कहा कि all society civilization had experienced caste class continuum. उनका कहना था कि कंटिन्यूअम पे कास्ट और क्लास लाइक सोशल स्ट्रेटिफिकेशन होता है। सोशल स्ट्रेटिफिकेशन मतलब हिरार्की में समाज जब स्ट्रक्चर्ड होता है और कहीं पे थोड़ा ज्यादा क्लोज होता है तो वो कास्ट जैसा दिखता है, किसी सोसाइटी में बहुत ज्यादा ओपन होता है तो वो क्लास जैसा दिखता है, और ऐसा ये साइक्लिक चलता रहता है। ऐसा एक ही समाज में डिफरेंट डिफरेंट टाइम में कास्ट और कास्ट लाइक सोशल स्ट्रेटिफिकेशन देखा जाता है। इसलिए उनका कहना था कास्ट क्या है, वो कुछ नहीं है, इमोबाइल क्लास है, और क्लास क्या है, वो मोबाइल कास्ट है। तो कास्ट क्लास कास्ट को उन्होंने बस मोबिलिटी के तौर पे अलग कर दिया कि सोशल मोबिलिटी है या नहीं है। एंड जैसा मैंने आपको बताया कि सोसाइटी सिविलाइजेशन जब प्रोग्रेस करता है, आगे बढ़ता है टेक्नोलॉजिकल या सिविलाइजेशनल, तो वहां पे जो है कास्ट शिथिल पड़ जाते हैं, वहां क्लास लाइक स्ट्रक्चर हो जाता है, ओपन हो जाता है। और जब वो पीछे जाता है, पतन होता है, डिजनरेट करता है, तो वही क्लास लाइक स्ट्रक्चर जो है वो बदल करके close rigid caste like structure हो जाता है। और ये हर समाज में ऐसा ऑसिलेशन चलता रहा है, यही व्हील्स ऑफ हिस्ट्री है। तो थोड़ा और यदि देखिए, इसको आप पढ़ लीजिएगा, यहाँ पे मैं पूरी बात बताना जरूरी नहीं है। व्हील जैसे उन्होंने बोला काल चक्र, इतिहास चक्र कह लीजिए, व्हील्स ऑफ हिस्ट्री। उन्होंने जो लीनियर या साइक्लिक जो जो हिस्ट्री का नैरेटिव था, ग्रैंड नैरेटिव, जो कि कार्ल मार्क्स ने दिया था, हेगल ने दिया था, बाद में कुछ और का मैंने दिया है, थ्योरिसिन ट्वेंटियथ सेंचुरी में दिया, इन सबको उन्होंने नकार दिया। उन्होंने कहा कि हिस्ट्री साइक्लिकल नहीं होती, ना ही लीनियर होती, ऑसिलेटरी होती है, ऐसे ऑसिलेट करती रहती है। एंड उन्होंने यूरोसेंट्रिक अकाउंट ऑफ हिस्ट्री को भी नकार दिया। उनका कहना था कि all human history hitherto has been an internal oscillation between class and caste, जो मैंने आपको बताया, and external shift of prosperity and power from one region to another. उनका कहना था कि पहले जैसे एशिया जो है और अफ्रीका का कुछ पार्ट, इजिप्ट एंड ऑल, वो जो है बहुत इकोनॉमिक प्रॉस्पर था, उनकी जो है सिविलाइजेशन बहुत हाई थी, पॉलिटिकल पावर, बाद में वो शिफ्ट हो गई यूरोप में, यूरोप से अमेरिका चली गई, फिर अब एशिया आएगी, तो इस तरह से शिफ्ट होते रहता है। देन उन्होंने ये कहा कि दो टाइप का जो मूवमेंट आप देख सकते हो, एक्सटर्नल और इंटरनल। एक्सटर्नल मूवमेंट क्या है, जो मैंने आपको बताया कि इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी और पॉलिटिकल पावर जो है वो शिफ्ट होते रहती है एक नेशन एक सोसाइटी से दूसरे नेशन दूसरे सोसाइटी में। और इंटरनल क्या है, एक ही सोसाइटी के अंदर जो है कास्ट और क्लास की मूवमेंट चलती है। कास्ट कभी क्लास जैसा हो जाता है, क्लास कभी कास्ट में जैसी रिजिड बन जाती है। ये डिपेंड करता है कि सोसाइटी जो है या नेशन जो है उस समय प्रोग्रेस कर रहा है कि वो पतन हो रहा है। तो ये जो मैं आपको मैंने ऑलरेडी बता दिया और आप थोड़ा सा पढ़ सकते हो उसको। इनका कहना था कि और दोनों मूवमेंट जो है जुड़े हुए हैं। मतलब ये है कि जब समाज प्रोग्रेस करता है, जब उसमें इफिशियंसी आती है, टेक्नोलॉजिकल, साइंटिफिक, ऑर्गेनाइजेशनल, जब वो ऊपर ऊपर जाता है तो वहां पे जो है क्लास लाइक स्ट्रक्चर हो जाता है, मतलब कास्ट जो है वो डाइल्यूट हो जाता है। उनका कहना था भारत में भी ऐसा हुआ, जब बुद्धिज्म का प्रादुर्भाव हुआ तो वहां कास्ट काफी डाइल्यूट हो गए, नीचे के क्लास के लोग जो है राजा बनने लगे, मर्चेंट क्लास काफी आगे आया और जो ब्राह्मणत्व कम हुआ। लेकिन बाद में जब यहाँ पे शासन मुस्लिमों का हुआ, अंग्रेजों का हुआ, तो फिर हमारा सोसाइटी डिजनरेट कर गया और फिर कास्ट काफी रिजिड हो गई। तो इंडिया में भी हुआ है, हर दुनिया के हर समाज हर नेशन में ऐसा होता रहा है इस तरह का ऑसिलेशन कास्ट का क्लास के बीच में। देन उनका कहना, इसका मतलब क्या है, उनका कहना था कि यदि फिर से हम प्रोग्रेस करना चाहते हैं, फिर से हम अपने सिविलाइजेशन को ऊपर ले जाना चाहते हैं, कल्चर को ऊपर ले जाना चाहते हैं, तो हमें कास्ट क्लास को खत्म करना पड़ेगा। उनका कहना था कि हमें अब टॉप पे जाने की जरूरत नहीं है, अब समता होनी चाहिए, ये नहीं कि अब हम इंडिया और एशिया जो है बहुत विकसित हो जाएगा, सब बराबर हो जाए, अप्रोक्सीमेशन। तो उन्होंने लास्ट में ये बात कही, उन्होंने कहा कि यार इसके बजाय छोड़ो कि अब फिर जो है ग्लोबल शिफ्ट हो रहा है अटलांटिक से इंडिया चाइना में, अब ऐसा करना चाहिए ह्यूमन को कि अप्रोक्सीमेशन ऑफ मैनकाइंड करना चाहिए। इसका मतलब क्या है अप्रोक्सीमेशन ऑफ मैनकाइंड का? उन्होंने वर्ड अप्रोक्सीमेशन यूज किया, मतलब कि मैनकाइंड लगभग बराबर हो जाए, इक्वलिटी नेशन के बीच में इक्वलिटी हो जाए, एक नेशन दूसरे नेशन से ना तो मेटेरियली जो है इनकम वेल्थ में बहुत ऊपर नीचे हो और ना ही कल्चर में सिविलाइजेशन में उसको एक नीचे एक ऊपर नीचे माना जाए, लैंग्वेज में सब बराबर लगभग होने चाहिए और समाज के अंदर भी समता होनी चाहिए, मतलब कि कोई कास्ट क्लास का हायरार्की होना ही नहीं चाहिए, एक क्लास एक कास्ट, मतलब सभी ब्राह्मण हैं, सभी प्रॉस्पर हैं। And then unity of mankind, unity of religion की बात की उन्होंने, यूनिटी ऑफ कल्चर की बात की, और उनका कहना था कि ये सब जो अप्रोक्सीमेशन होगा ना वो विल्ड होगा। विल्ड मतलब क्या हुआ, विल, इच्छा शक्ति से होगा, ये कोई आपको दान में नेचर नहीं दे देगा, अचानक ही हिस्ट्री आपको नहीं दे देगा, ये ह्यूमन एजेंसी से आपको लाना पड़ेगा। वो एक ग्रेट ह्यूमनिस्ट थे, यूनिवर्सलिस्ट थे, ह्यूमनिस्ट थे। उनका कहना था कि ह्यूमन पूरी दुनिया के मिल करके आपको समता पूरी दुनिया में लानी पड़ेगी और उसके लिए उनका सुझाव था कि रेशियल मिक्सिंग होनी चाहिए, पीपल टू पीपल कांटेक्ट होना चाहिए, एक दूसरे से लोग मिलें, एक दूसरे कल्चर को जाने और एक दूसरे कल्चर को अप्रिसिएट करें, प्यार करें, कल्चरल लर्निंग होनी चाहिए, मल्टी डायमेंशनल एक्सेलेंस होना चाहिए समाज में, टोटल इफिशियंसी आनी चाहिए, पार्शियल इफिशियंसी नहीं, एक डायरेक्शन में इफिशियंसी नहीं। और उससे उनका कहना था कि कास्ट और क्लास दोनों ही एक साथ एबोलिश किया जा सकते हैं और एक नव जागरण आ सकता है, पूरी दुनिया में एक न्यू सिविलाइजेशन ला सकता है। ये जो लास्ट पार्ट मैंने बोला ये उनके Socialism को दर्शाता है। तो व्हील्स ऑफ हिस्ट्री एक ही साथ उनके कास्ट की व्यवस्था पे भी उनके विचार को रखता है और Socialism के उनके क्या थॉट थे कि कैसे दुनिया में Socialism लाई जा सकती है, बोथ एक्सटर्नल Socialism मतलब समता या समाजवाद देशों के बीच में या समाज के बीच में, सिविलाइजेशन के बीच में, और इंटरनल समाजवाद जहां की एक ही समाज में कास्ट और कास्ट, क्लास और कास्ट की जो हायरार्की है उसको खत्म करके समता लाना। So this was wheels of history. यदि बाकी बचे हुए उनके कास्ट के बारे में उनके विचार को देखें तो कास्ट सिस्टम उनका कहना था कि भाई ये तो नस नस में इंडियन सोशल सिस्टम में घुस गई है, हमारे नसों में उतर गई है। और ये कास्ट सिस्टम ना कितना मतलब कि कितना बुरा करता है समाज को। देखिए उनका कहना था कि ये लाइफ ऑप्शंस या लाइफ चॉइसेस को लिमिटेड कर देता है। एग्जाम्पल लीजिए, कोई एक बच्चा है वो लुहार जाति में पैदा होता है, उसको जो है प्रोफेसर बनना है, वो इंग्लिश बहुत अच्छा जानता है या मान लीजिए फिलोसफी बहुत अच्छा जानता है, लेकिन उसको लुहार बनाया जा रहा है, तो उनके जो उसका जो लाइफ चॉइसेस है ऑप्शंस लिमिटेड हो गए। चूंकि उसकी एप्टीट्यूड तो लुहार बनने की है नहीं, तो वो एक पुअर लुहार बनेगा। उससे उसकी क्या होगी कि उसकी कैपेबिलिटी लो होगी, तो उसका और लिमिटेड ऑप्शन होगा, उसको क्या जॉब मिलेगा, उसको क्या प्रॉफिट होगी, तो ये एक विशियस साइकिल बन जाएगा। मतलब low options, low life choices, उससे लो कैपेबिलिटी, लो कैपेबिलिटी से फर्दर लिमिटेड ऑप्शन और फर्दर जो है लाइफ चॉइसेस लिमिटेड, और ये एक विशियस सर्कल चलती रहेगी और आदमी जो है छोटा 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 होता जाएगा। इसका उल्टा होता है वर्चुअस सर्कल, जो ऊपर ऊपर स्पायरल की तरह इस तरह से हो जाता है। तो इनका कहना था कि इस तरह से कास्ट सिस्टम आपको घायल करती है। विदाउट कास्ट सिस्टम को हटाए हुए, जाति को तोड़े हुए ना तो कोई Socialism आ सकता है, ना कोई सोशल अवेकनिंग आ सकती है, उनका कहना था। इसलिए उन्होंने नारा दिया जाति तोड़ो। देन उन्होंने बहुत इंटरेस्टिंग वे में उन्होंने caste, class, gender, race, religion, language को इंटरसेक्ट किया। उनका कहना था केवल कास्ट को हटा देने से कुछ नहीं होगा, जेंडर का क्या होगा, मर्द औरत के बीच में समानता नहीं है, समता नहीं है, रेस रिलीजन के बीच में नहीं है, सिख, हिंदू, मुस्लिम, लैंग्वेज अंग्रेजी, अंग्रेजी कोई भाषण देता है तो लोग डर करके नीचे जो हिंदी जानने वाले हैं अपने को हीन महसूस करते हैं। तो उनका कहना था कि ये सब आइडेंटिटी जो है वो पावर स्ट्रक्चर को दर्शाती है, वो इनइक्वलिटी को दर्शाती है, सब्जुगेशन को दर, दर्शाती है, हमारे दास्ता को दर्शाती है, इसको खत्म करना है हमको। उन्होंने इंटरसेक्ट किया, केवल कास्ट तक वो लिमिटेड नहीं रहे, उन्होंने ये बताया कैसे ये सब मिल करके जो है आपको एक तरह से सब्जुगेट करते हैं, नीचे ले जाते हैं। उनका प्रेस्क्रिप्शन क्या था? पहला उन्होंने नारा दिया जाति तोड़ो, मतलब ब्रेक द कास्ट सिस्टम और एबॉलिश द कास्ट सिस्टम। उस, उनका कहना था कि इंटर कास्ट मैरिज यदि करोगे तो उससे आप जो है आगे जा पाओगे, और उसके लिए उन्होंने काफी सारे उपाय भी बताए। उन्होंने 60-40 का नारा दिया, 60% quota Shudra, Dalit, women, tribe, poor, low caste among minorities. उनका कहना था कि केवल 60% कोटा तो होना चाहिए, 100 में 60 उन्होंने नारा दिया, लेकिन ये केवल जो है शूद्र मतलब कि नीची जाति के लिए नहीं होना चाहिए, दलितों के लिए भी होना चाहिए, वुमेन के लिए, जो ट्राइबल पीपल उनके लिए, और जो लो डिप्रेस क्लास है माइनॉरिटी में सिख, मुस्लिम, क्रिश्चियन, उनके लिए भी होना चाहिए। मास फ्री एजुकेशन स्टेट के द्वारा होना चाहिए। उनका कहना था अंग्रेजी हटाओ, हिंदी में शिक्षा दो, वो फ्री शिक्षा हो, देसी लैंग्वेज में हो। और उनका कहना था कि सोशियो इकोनॉमिक पॉलिटिकल Socialism जो हम लोग लेकर के आ रहे हैं वो सब प्रोग्राम जो है जाति को तोड़ेगा। तो इस तरह से उनका व्यू जो है कास्ट सिस्टम पे आप देख सकते हैं कितना विशाल, कितना उन्मुक्त, कितना इंटरनेशनल, कितना यूनिवर्सल और कितना मल्टी डायमेंशनल था।
अब हम लोग तैयार हैं उनके ब्रांड ऑफ Socialism को स्टडी करने के लिए। Let us सी। और यहाँ मैं आपको प्रीफेस बता दूं कि उन्होंने एकदम एक unique, different, innovative Indian brand of Socialism को सामने लाया जो यूरोपियन Socialism से बिल्कुल अलग था। मैंने आपको अंबेडकर जी का Socialism पढ़ाया है, वो मेयरली जो है डेमोक्रेटिक Socialism था यूरोप का। इन्होंने उन सब के बदले सिंथेसिस करके, कॉकटेल करके एक एकदम अनोखा मिश्रण तैयार किया। Let us सी वो क्या ये था। उनका जो Socialism था, उनका कहना था कि नव जागरण लाएगा, न्यू सिविलाइजेशन लाएगा। आपने व्हील्स ऑफ हिस्ट्री में देखा, उनका कहना था पूरी दुनिया को यह बदल देगा। और ये पोस्ट मॉडर्न था। पोस्ट मॉडर्न मतलब क्या है? मॉडर्निटी जो है उसके वो एक तरह से क्रिटिक थे। उनका कहना था कि जो साइंस और रीजन पे जो आधारित जिसको मॉडर्निटी कहते हैं वो हमें कहीं बहुत ज्यादा नहीं ले जाएगा, हमें उसके आगे सोचना चाहिए। और उनकी Socialism मॉडर्निटी के आगे सोचती है, जो पोस्ट मॉडर्निज्म है। He rejected Western modernity, मैंने आपको बता ही दिया। He denounced both capitalism and communism. ये तो बिल्कुल ऑब्वियस आपको लगा होगा, कैपिटलिज्म को Socialism कैसे मान सकता है। इवन कम्युनिज्म को वो कहते थे कि ये यूरोप का अंतिम हथियार है एशिया को सब्जुगेट करने का, तो वो उसको भी दोनों को लगभग बराबर मानते थे, क्योंकि दोनों में हैवी मशीनरी का यूज होता है। एक में जो है प्राइवेट कैपिटलिज्म है, दूसरा जो है स्टेट कैपिटलिज्म है। उनके अनुसार से उन्होंने कहा कि कोई डेमोक्रेटिक Socialism या इस टाइप का प्रीफिक्स सफिक्स लगाने की Socialism में जरूरत नहीं है, वो अपने पांव पे खड़ा हो सकता है, उसको कोई बैसाखी की जरूरत नहीं है। He rejected both mixing liberal liberal democracy into socialist economy और मैंने उन्होंने कहा कि सोशलिस्ट इकोनॉमी में तुम लिबरल डेमोक्रेसी को मिला देते हो तो उसको सोशल डेमोक्रेसी बोलते हो या, या डेमोक्रेटिक Socialism बोलते हो, ऐसा मुझे कुछ नहीं चाहिए। ना ही अंबेडकर जी की तरह वो इसके समर्थक थे कि बुद्धिस्ट स्पिरिचुअलिज्म को मिला दिया जाए मार्क्सिस्ट मटेरियलिज्म में तो वो भी अच्छा हो जाएगा, ऐसा उनका कहना कोई मिक्सचर की जरूरत नहीं, एक अलग Socialism लाई जा सकती है जो इंडियन होगी। तो उन्होंने क्या किया, वो थर्ड वे लेकर के आए। उन्होंने एक तरह का बीच बीच का था, सैंडविच था, सोवियत स्टाइल कम्युनिज्म को उन्होंने नेहरू जी के फेबियन Socialism या डेमोक्रेटिक Socialism से मिक्स किया। तो उन्होंने तीन चीजों को बेसिकली मिक्स किया, एक है सोवियत स्टाइल कम्युनिज्म, दूसरा है यूरोप का डेमोक्रेटिक Socialism या सोशल डेमोक्रेसी या जिसको आप कह सकते हैं फेबियन Socialism, और तीसरा Gandhian philosophy of social reconstruction for social reform. इन तीनों को मिक्स करके उन्होंने एक अलग ब्रांड ऑफ Indian Socialism बनाया। उनका Socialism का जो बेसिक आधार था वो था इक्वलिटी एंड प्रॉस्पेरिटी। उनका कहना था कि समाजवाद जो है वो गरीबी का बंटवारा नहीं है, वो इक्वलिटी और प्रॉस्पेरिटी है। सभी जो है एक डिग्निफाइड, एक अच्छी लाइफ जी पाए उसका समानता है। ये नहीं कि सब गरीब हो जाए, मतलब अमीर को तुम गरीब कर दो, ये समाजवाद नहीं है उनके अनुसार से। गरीब को उस लेवल तक उठाओ जहां कि वो अमीर ना बन, बन पाए, लेकिन वो ठीक से अपना जीवन डिग्निफाइड वे में जी पाए।
उनकी जो इक्वलिटी थी, समता थी, वो मल्टी डायमेंशनल थी। इसको कुछ हम लोग और थोड़ा डिटेल में देखेंगे। जैसे उन्होंने कहा कि इक्वलिटी उतना ही बड़ा एम होना चाहिए हमारे लाइफ का, सोशल लाइफ का, जैसे कि सत्य और सुंदरता है। मतलब हम कहते हैं सत्यम शिवम सुंदरम, ब्यूटी या गुडनेस या ट्रूथ, ये बहुत बड़ी वर्च्यू मानी जाती है हमारे सभी सभी स्पिरिचुअलिटी में। तो उनका कहना था इक्वलिटी को भी हम उस लेवल पे ले जाना चाहिए। देन उनका कहना था कि जो आपने देखा कि सोशल एज विल्ड अप्रोक्सीमेशन, मतलब मतलब उनका कहना था कि जो ये इक्वलिटी है वो व्हील्स ऑफ हिस्ट्री से आप आइए, उनका कहना था कि ये ह्यूमन के विल से आएगा, उनके एजेंसी से आएगा, ये कोई नेचर गिफ्ट नहीं देगा आपको, आपको मेहनत करके जो है अप्रोक्सीमेशन समाज में लाना पड़ेगा, both internal approximation as well as external approximation, मतलब समाज में समता और दो समाजों के बीच में समता, दोनों ही आपको अपने ही एजेंसी से लाना पड़ेगा। यहाँ पे आप देखिए कि उन्होंने मल्टी डायमेंशनल इक्वलिटी को कैसे देखा। उन्होंने कहा कि देखिए दो टाइप की हो सकती है, इंटरनल एक्सटर्नल इक्वलिटी, आप समझ गए होंगे समाज के अंदर और समाज के बीच में जो है इंटरनल एक्सटर्नल। देन उनका कहना था कि आप दो तरह से देख सकते हैं, एक मटेरियल इक्वलिटी होती है, एक स्पिरिचुअल इक्वलिटी होती है। मटेरियल मतलब कि इनकम, वेल्थ, स्पिरिचुअल मतलब कल्चर का, लैंग्वेज का, ए, एक तरह से जो जिसको रिलीजन की कह लीजिए। तो यदि सब इन दोनों को मिलाएंगे मैट्रिक्स को, टू बाई टू मैट्रिक्स, देखिए इंटरनल मटेरियल क्या है कि economic equality within a society. अब देखिए इंटरनल स्पिरिचुअल क्या है, एक समाज के अंदर यदि socio cultural equality within a society nation है तो स्पिरिचुअल इक्वलिटी है। एक्सटर्नल मटेरियल क्या है, इकोनॉमिक इक्वलिटी मतलब इनकम और वेल्थ का इक्वलिटी बिटवीन नेशन और सोसाइटी। और स्पिरिचुअल एक्सटर्नल क्या है, mixing of races, culture, unity of religion culture, मतलब कि दो सिविलाइजेशन, दो सोसाइटी, दो नेशन के बीच में कोई असमानता इस बेसिस पे नहीं है कि तुम्हारा कल्चर छोटा है, तुम्हारा सिविलाइजेशन जो है पुराना है, तुम बारबरिक हो, तुम्हारा लैंग्वेज बेकार है, तुम्हारा साहित्य खराब है। इस पर जब समता होगी कल्चरल स्पिरिचुअल, तो वो जो है रियल समता होगी। तो इस तरह से उन्होंने टू बाई टू मैट्रिक्स के फॉर्म में इक्वलिटी को देखा। दूसरा जो मैं आपको बताना चाहता हूं, उन्होंने कहा कि ये जो हमारी Socialism है वो सात क्रांति से आएगा, सप्त क्रांति उन्होंने नारा दिया, सेवन रिवॉल्यूशन। उसमें से पांच तो जैसा मैंने आपको पहले व्हील्स ऑफ हिस्ट्री में बताया, उन्होंने कहा कि हमको इनइक्वलिटी खत्म करना है पांच टाइप का। पहले जेंडर इनइक्वलिटी खत्म करेंगे, कास्ट इनइक्वलिटी खत्म करेंगे, क्लास इनइक्वलिटी एंड रेशियल इनइक्वलिटी और इनइक्वलिटी अमोंग नेशन। तो ये पांच इनइक्वलिटी के लिए हम रिवॉल्यूशन करेंगे, इसको बिल्कुल खत्म कर देंगे। दो उन्होंने बहुत इंटरेस्टिंग अलग टाइप के रिवॉल्यूशन का की बात की। उन्होंने कहा कि इंडिविजुअल की जो प्राइवेसी है उसको रक्षा करना पड़ेगा समाज से, उसके लिए भी रिवॉल्यूशन की जरूरत है, क्योंकि समाज एक दानव के जैसा होता है जो कि इंडिविजुअल के निजी जीवन में भी घुस जाता है, उसकी निजता को खा जाता है, उसको बचाना है। एंड लास्ट उन्होंने बोला कि गांधी जी का जो सिविल डिसोबीडियंस है उसको हर तरह के इनजस्टिस के लिए हमें यूज करना है। कहीं यदि कोई इनजस्टिस होगा तो हम उठ के खड़े होंगे, उसके अगेंस्ट में रिवॉल्यूशन करेंगे, लेकिन हम पीसफुल करेंगे, सिविल डिसोबीडियंस के मेथड से करेंगे। ये सेवेंथ रिवॉल्यूशन उनका था। तो पांच इनइक्वलिटी को खत्म करना, एक प्राइवेसी को बचाना, और सातवां जो है सिविल डिसोबीडियंस अगेंस्ट इनजस्टिस। तो ये सेवन रिवॉल्यूशन ये आपको अलग से भी क्वेश्चन में आ सकता है। देन जो मैंने बोला कि 60 40, ये तो मैंने आपको बता ही दिया कि उनका कहना था कि 60% जो है वो कास्ट, मतलब लोअर कास्ट, दलित और वुमेन एंड जो माइनॉरिटी में जो पिछड़े हुए हैं ट्राइबल्स, उनके लिए सुरक्षित होनी चाहिए। तो ये पहला स्लाइड है जो मैं आपको बताना चाहता था, मेन आइडिया जो उनके Socialism के। अब नेक्स्ट स्लाइड में थोड़ा और हम इस पे और आगे चर्चा करेंगे। आइए उनके Socialism के थॉट को और थोड़ा आगे डिस्कस करते हैं। हम उनको तीन तरी, तीन पैमाने डायमेंशन पे देख सकते हैं, economic Socialism, political Socialism and cultural Socialism. तीनों पे हम लोग चर्चा करेंगे, फिर उनके प्रोग्राम पे भी, जो सोशलिस्ट प्रोग्राम थे उस पर भी थोड़ी चर्चा करेंगे। इकोनॉमिक Socialism यदि देखिए तो जैसा मैंने आपको बताया कि डिसेंट लिविंग जो है सबको मिलना चाहिए, सब यदि अमीर ना भी हो तो सबको एक डिग्निफाइड डिसेंट लिविंग होनी चाहिए। उसी को उन्होंने कहा था इक्वालिटी ऑफ प्रॉस्पेरिटी या इक्विटी इन प्रॉस्पेरिटी कह लीजिए। ग्लोबल इक्विटेबल कंजम्पशन, उनका यह भी कहना था कि ये नहीं है कि अमेरिका में लोग जो है एनर्जी की खपत करेंगे इंडिया से दस गुना ज्यादा, ये इक्विटी नहीं है, ये सोशल इक्वलिटी या जिसको कह सकते एक्सटर्नल इक्वलिटी नहीं है। इसी तरह से वहां पे जो लेबर है उसको मान लीजिए एक दिन में काम करने में पचास डॉलर मिलता है, इंडिया में मान लीजिए दो डॉलर मिलता है, ये कोई इक्वलिटी नहीं है। तो उनका कहना था पूरी दुनिया में इक्विटेबल वेज रेट होना चाहिए। यदि उनकी बात मानी जाती तो ये जो जो आउटसोर्सिंग होती है यहाँ पे वो सब सब नहीं होती, मतलब हमें वेज उस तरह से मिलता, बट पता नहीं ये यूटोपिक है, हो सकता है नहीं। देन उनका कहना था कि जो कैपिटल इंटेंसिव जो इंडस्ट्री है वो जॉब छीनते हैं, वो लोगों को बेरोजगार बनाते हैं, इसलिए लेबर कैपिटल रेशियो जो है हाई होना चाहिए। मतलब ऐसे इंडस्ट्री हमें बनानी चाहिए जिसमें कि अधिक से अधिक लोगों को रोजगार मिल सके। ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है इंडिया जैसे बहुत ज्यादा जनसंख्या वाले देशों के लिए। देन उनका फोर्थ था कि changes in the forces and relation of production, जो मार्क्स का आप याद कीजिए, उनका कहना था कि टेक्नोलॉजी जो है वो छोटी वाली होनी चाहिए इंडिया जैसे देश के लिए, मतलब स्मॉल मशीन होना चाहिए, बड़े बड़े मशीन नहीं, उसमें छोटे छोटे समूह में लोग जो है इंडस्ट्रियलाइजेशन करें, उसमें अधिक लोगों को रोजगार मिलेगा, एक तरह से उनमें इंडिपेंडेंस आएगा और वो इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी जो है वो समता आएगी, फैलेगी। ये नहीं कि एक शहर में एक बड़ा सा इंडस्ट्री है और उसमें मजदूर के रूप में लोग काम कर रहे हैं, कैपिटलिस्ट की जेब भर रही है, ऐसा उनका नहीं देखना था। पूरे कंट्री में छोटे छोटे बिखरे हुए छोटे स्मॉल समूह जो इंडस्ट्री के छोटे छोटे मशीनों से काम कर रहे हैं, ये उनका विचार था। पॉलिटिकल Socialism में जो है उनका बहुत इनोवेटिव आइडिया था, वो तो वर्ल्ड को एक देखते थे, आप देख रहे हैं कि कैसे वो पूरी दुनिया में समता लाना चाहते थे। तो इसी तरह से वो वर्ल्ड पार्लियामेंट की बात करते हैं, जहां पे कि एडल्ट, एडल्ट फ्रेंचाइज से मतलब हम वोट दें वर्ल्ड पार्लियामेंट के लिए। आप देखिए यूरोप में तो हुआ ही, यूरोपियन पार्लियामेंट के लिए हर कंट्री के लोग वहां पे वोट देते हैं, जैसे कि अपने पार्लियामेंट के लिए देते हैं। उसी तरह से वो सोचते थे कि वर्ल्ड गवर्नमेंट बने। इसी तरह से वो कहते थे वर्ल्ड डेवलपमेंट एजेंसी बने। ऑफकोर्स वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ था उनके टाइम में भी आ चुका था, लेकिन वो उससे संतुष्ट नहीं थे, वो एक्चुअली डेमोक्रेटिक है भी नहीं, समाजवाद लाता भी नहीं है।
देन उनका कहना था कि डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में चौखंबा राज की उन्होंने परिकल्पना की। चौखंबा मतलब क्या है? चार खंबा, फोर पिलर, एक दो तीन चार पिलर। तो स्टेट जैसे कि उनका कहना था अभी क्या है, दो खंबे पे चलता है, एक है सेंटर और एक है राज्य मतलब प्रोविंस। उनका कहना था कभी दो खंबे पे स्टेट चलेगा भड़बड़ा गिर पड़ेगा, चार खंबा से वो स्टेबल होगा। चार खंबे में दो खंबा क्या जोड़ा, डिस्ट्रिक्ट एंड विलेज। उनका कहना था कि जिस तरह से सेंटर स्टेट बिल्कुल ऑटोनोमस है, अपना रेवेन्यू है, अपना पुलिस है उसका, उसी तरह से डिस्ट्रिक्ट और गांव को भी अपनी रेवेन्यू होनी चाहिए, अपनी ऑटोनॉमी होनी चाहिए, अपना पुलिस, अपना पूरा प्लानिंग, अपनी व्यवस्था होनी चाहिए, तभी जाके जो है यहाँ रियल डेमोक्रेसी आएगी, रियल समाजवाद आएगा। तो इसके इसके लिए हम लोग थोड़ा सा चौखंबा राज को एक लेट अस सी। इस एनिमेशन में आप देखिए चौखंबा राज मैंने दिखाया है, सेंट्रल गवर्नमेंट है, प्रोविंशियल जिसको कि हम स्टेट गवर्नमेंट बोलते हैं, ये तो अभी भी है। डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट उनका परिकल्पना था, थर्ड लेयर होना चाहिए, फोर्थ जो है विलेज गवर्नमेंट होना चाहिए। ये ना, ये सिंपल डिसेंट्रलाइजेशन नहीं है, अभी भी है डिस्ट्रिक्ट में गवर्नमेंट होती है, कलेक्टर होते हैं, विलेज में ग्राम पंचायत है। उनका कहना था ऐसा नहीं, अपना वहां पे पुलिस हो, अपनी टैक्सेशन हो, उसको बिल्कुल पैसा ना मांगना पड़े, विलेज गवर्नमेंट को कोई पैसा ना मांगना पड़े स्टेट से, जैसे अभी मांगती है एक तरह से बेगर जैसे। डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट का अपना पुलिस हो, अपनी व्यवस्था हो, प्रोविंशियल गवर्नमेंट की अपनी पुलिस हो, अपनी व्यवस्था, सेंट्रल गवर्नमेंट का तो होगा ही। तो इस तरह से उनका जो विचार था कि फोर पिलर्ड स्टेट होने से पॉलिटिकल पावर डिसेंट्रलाइज होगी, लोग पीपल्स का पार्टिसिपेशन बढ़ेगा, ट्रांसपेरेंसी आएगी, करप्शन कम होगा, ये गुड गवर्नेंस होगा, ग्रास रूट लेवल पे जो है डेमोक्रेसी जाएगी। ऑफ कोर्स इसमें कुछ परेशानियां भी वो देखते थे कि कास्ट सिस्टम के चलते गांव में हायर कास्ट इन इस व्यवस्था का सबसे अधिक लाभ लेंगे, वो वेस्टेड इंटरेस्ट डेवलप हो जाएगा, वो और दबाए दबे दबाएंगे, कुचलेंगे। लेकिन उनका कहना था कि बाकी जो हमारी socialist programme education and other जो मैं दे रहा हूं उसके चलते वो बुराई को कम किया जा सकता है। लेकिन ये डेमोक्रेसी और समाजवाद दोनों के लिए जरूरी है कि हम व्यवस्था को, गवर्नेंस की व्यवस्था को हम अंतिम छोर तक ले जाएं, गांव तक ले जाएं। ये उनकी परिकल्पना थी, फोर पिलर्ड स्टेट। इस पे आपको क्वेश्चन भी सीधा पूछ सक, पूछा जा सकता है कैस, क्या उनके आइडिया थे डिसेंट्रलाइजेशन का, पीपल्स पार्टिसिपेशन का, या ये भी पूछा सकता है कैसे ये आइडिया जो है गुड गवर्नेंस का आइडिया था, जो जो मैंने आपको पढ़ाया भी है, इसमें सारी वो बातें निहित हैं, people's participation, accountability, transparency, open governance, मिल करके गवर्नेंस, ये सारी इसमें निहित है जो एक गुड गवर्नेंस होनी चाहिए इनके चौखंबा राज की परिकल्पना में। अब यदि फाइनली हम लोग देखें उनके कल्चरल Socialism को, तो ये एक बहुत इंटरेस्टिंग है। उन्होंने इंडियन जो मैथोलॉजी है, फैबल्स है, जो इतिहास में जो मैथोलॉजिकल फिगर है, राम, शिव, नचिकेता, सीता, सावित्री, इन सब को उन्होंने अपने Socialism के लिए यूज किया। ये बहुत इंटरेस्टिंग है, वो थोड़ा सा हम लोग देखेंगे कैसे।
उन्होंने कहा कि हमें यूरोसेंट्रिज्म की जरूरत नहीं है, हमें इथनोसेंट्रिज्म की जरूरत नहीं है कि अपने कल्चर के चश्मे से हम दूसरे को देखें, यूरोप के पर्सपेक्टिव से दुनिया को देखें। हर कल्चर जो है अपने आप में यूनिक है, कोई एक दूसरे से कमतर नहीं है। तो उन्होंने नकार दिया उसको। जैसा मैंने आपको बताया कि अप्रोक्सीमेशन ऑफ मैनकाइंड की बात, बात की उन्होंने व्हील्स ऑफ हिस्ट्री में, इसका मतलब क्या था? अप्रोक्सीमेशन वर्ड मतलब कि मैनकाइंड लगभग बराबर है, वो कोई ऊंचा नीचा नहीं है, उन सबको बराबर होना है। इसके लिए मिक्सिंग ऑफ रेसेज होना चाहिए, मिक्सिंग ऑफ कल्चर होना चाहिए, पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट होना चाहिए। इस तरह से वो जो है यूनिवर्सलिज्म को देखते थे, मतलब यूनिवर्सल आइडिया उनके इस तरह से थे। He rejected dominance of English and foreign language. उनका कहना था कि लैंग्वेज जो है ना वो आपके दास्ता को दिखाता है। यदि आप दूसरे के लैंग्वेज को यूज करते हैं आप कभी एज ए कॉम जो है आगे नहीं बढ़ सकते हैं, अपनी आपको भाषा चाहिए। और ये अब वर्ल्ड में मान लिया गया है कि जिस भी कॉम के पास अपनी भाषा नहीं है वो पर परतंत्र है, चाहे वो पॉलिटिकल उसकी आजादी हो चाहे नहीं हो। आप देखेंगे कि यूरोप के देशों में आप जाइए, जर्मनी में कभी आपको कोई इंग्लिश नहीं वहां पे लिखेगा, कोई नेट पे इंग्लिश नहीं मिलेगा। स्पेन में जाइए वहां पे इंग्लिश आपको नहीं मिलेगा। केवल इंडिया, पाकिस्तान, जहां जहां अंग्रेजों ने राज की है वहां उन्होंने दास्ता उन्होंने भरी है, इसके चलते उन्होंने अंग्रेजी हटाओ का नारा दिया। He drew example from the ancient fable myth, तो मैंने आपको बता दिया, आगे हम लोग देखेंगे। तो इस तरह से उन्होंने अपने Socialism को थ्री डायमेंशनल बनाया, economic socialism, political socialism and cultural socialism. अब हम लोग जो दो स्लाइड में हम लोग बहुत तेजी से उनके कुछ जो प्रोग्राम थे और जो नारे थे उसको भी हम लोग देखने की कोशिश करेंगे Socialism से। अब हम इस तीसरे स्लाइड में क्या देख रहे हैं, जो मैंने आपको बोला कि जो उनके सोशलिस्ट कार्यक्रम जो थे, क्योंकि देखिए लोहिया जी एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट थे, वो कर्मयोगी थे, वो कोई थ्योरिस्ट नहीं थे, वो लॉक हॉब्स की तरह थ्योरिस्ट नहीं थे, लेकिन उन्होंने थ्योराइजेशन भी किया, व्हील्स ऑफ हिस्ट्री जैसे कॉम्प्लेक्स थ्योराइजेशन किया, चौखंबा राज की परिकल्पना की, बट एक्चुअली वो एक कर्मठ कार्यकर्ता नेता थे। तो उन्होंने क्या पॉलिटिकल एक्शन दिया अचीव करने के लिए, अपने ही Socialism को जमीन पे उतारने के लिए उन्होंने क्या कार्यक्रम रखे, लेट अस सी। पहला उनका कहना था कि कोई भी जो पॉलिटिकल एक्शन है ना वो इमीडिएसी के टेस्ट से पास करना होगा। इमीडिएसी का टेस्ट क्या है कि कोई भी जब आप चीज लाते हैं कोई पॉलिटिकल एक्शन, तो आप ये मत कहिए कि भाई देखो आज से पांच साल बाद इसका जो है आपको नजर आएगा इसलिए अभी, नो, उनका कहना था कि तुरंत हमको नजर आना चाहिए। दूसरा, आप ये नहीं कह सकते कि भाई देखो पास्ट में ऐसा हुआ था इसलिए हमको ऐसा करना है, ना पास्ट से लिंक कीजिए अपने पॉलिटिकल एक्शन को, ना आप जो है बहुत आगे ले जाइए, अभी उसका क्या फायदे हैं क्या नुकसान है, लेट पीपल नो, ये उनका कहना था। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे बहुत आप अभी देखिए कितने भी जो प्रोग्राम लाए जाते हैं वो पॉलिटिकल पार्टीज आपको बोलेंगे भाई अभी आपको समझ में नहीं आ रहा इसके क्या फायदे हैं, इसका फायदा कुछ दिन बाद, तो वो उसके टेस्ट पे खरा नहीं उतरता है। देन उनका ट्रांसफॉर्मेटिव पॉलिटिक्स था, मतलब पॉलिटिक्स जो है जो समाज को बदल दे, नव जागरण लाए, उसके लिए उन्होंने नारा दिया जेल वोट स्पेड। स्पेड मतलब फवाड़ा कह लीजिए, मतलब जो जिसे कोड़ते हैं।
तो जेल वोट स्पेड का क्या सिंबल था? जेल जो है वो बताता था कम्युनिस्ट स्ट्रगल को, जो उन्होंने सोवियत रूस से लिया, क्योंकि उन्होंने कॉकटेल बनाया था, आपको याद है ना, तीन कम्युनिस्ट रूस से उन्होंने जेल का सिंबल लिया। वोट का सिंबल बताता था रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी या कह लीजिए डेमोक्रेटिक Socialism को वोट, क्योंकि वोट से वहां बदलाव होता है। और स्पेड फवारे से उन्होंने गांधीयन कंस्ट्रक्टिव सोशल एक्शन जो था, जो गांधी जी जो जाके नाला साफ कर रहे हैं, दलितों के उत्थान के लिए काम कर रहे हैं, चरखा चला रहे हैं, उस टाइप का जो Gandhian constructive social reform action था उसको उन्होंने फवारे से जोड़ा। इस तरह से जेल वोट स्पेड का उन्होंने नारा दिया। इससे उनका कहना था कि पॉलिटिक्स इस तरह से बदल देगी समाज को, नव जागरण लाएगी। देन इकोनॉमिक एजेंडा में देखिए उन्होंने क्या नारा दिया, क्या कार्य किया, उनके जो एक्शंस थे। उन्होंने नारा दिया दाम बांधो खर्चा बांधो। दाम बांधो का मतलब क्या था? उनका कहना था कि प्राइस जो है इसेंशियल आइटम के, कमोडिटी के फिक्स होने चाहिए, उसको मार्केट के फोर्सेस पे हम नहीं छोड़ सकते हैं। एक बहुत इनोवेटिव था, उनका कहना था कि खर्चा बांधो। उनका कहना था कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक आदमी जो है वो एक महीने में पचास लाख रुपए खर्च कर रहा है, दूसरा आदमी जो है वो दो सौ रुपए में जिंदा रह रहा है। एक लिमिट कर दो कि एक से दस के रेशियो, मतलब यदि सबसे कम खर्चा एक आदमी यदि सौ रुपए करता है तो सबसे अधिक खर्चा जो है एक दिन में एक हजार रुपया हो सकता है देश में, ऐसा खर्चा बांधो कर दो। देन उनका कहना था कि दो से अधिक घर कोई नहीं बनाए। उनका कहना था कि लैंड प्राइस जो है उसको सील कर दो, अर्बन लैंड को, जैसे कि स्काई रॉकेट मुंबई में जैसे प्राइस बढ़ जाता है, ये सब कैपिटलिज्म का है। Ban on production of private car, उनका कहना सब पब्लिक ट्रांसपोर्ट में जाओ जहां पे एक क्लास होगा, कोई प्राइवेट कार में सफर नहीं करेगा। ये सब सोशलिस्ट आइडिया है, बहुत सारे उसमें से अब उसका कोई मायने नहीं रहा है। उनका कहना था कि कोई ट्रेन या पब्लिक ट्रांसपोर्ट, हवाई जहाज में कोई एग्जीक्यूटिव क्लास, इकोनॉमिक क्लास नहीं होगी, केवल एक क्लास होगा। एग्रीकल्चर में उनके बहुत सारे आइडिया थे सोशलिस्ट। उनका कहना था कि लैंड को रिडिस्ट्रीब्यूशन करो, आपको पता है छोटे छोटे लैंड के टुकड़े काट करके जमींदारों से छीन करके लोगों में बांटो। उनका कहना था कि जो शेयर क्रॉपिंग है, बटाईदार है, गांव में आपको पता है क्या होता है, जमीन आपके पास दस बीघा है, आप खुद नहीं करते हो, आप शेयर क्रॉपिंग दे देते हो किसी गरीब को, उसके पास लैंड नहीं है, एक्चुअली तो वो किसान है। तो उनका कहना था कि वो शेयर क्रॉपिंग व्यवस्था खत्म करो, जो किसान है, जो जमीन जोतता है उसका जमीन है। देन उनका कहना था कि फार्मर्स को रिम्यूनरेटिव प्राइस मिले, मतलब उसको लागत वसूल हो। उनका कहना था कि इंडस्ट्रियल गुड से एग्रीकल्चर गुड का प्राइस को लिंक कर दो, जिसके लिए अभी भी किसान आंदोलन कर रहे हैं। उनका कहना था कि एग्रीकल्चरल लेबरर जो हैं, जो खेत में काम करते हैं, खेतीहर मजदूर, उनके लिए जो है मिनिमम वेजेस तय करो, जैसे आप शहर में तय करते हो। उनका कहना था कि अनइकोनॉमिक होल्डिंग, बहुत छोटा छोटा होल्डिंग है, उस पर लगान मत लो, जो रेवेन्यू जो आप गवर्नमेंट लेती है लैंड पे उसको माफ कर दो, लगान माफी कर दो। Then free and affordable irrigation दो, मतलब गवर्नमेंट खुद जो है सिंचाई की व्यवस्था करे, फ्री में दे। देन उनका कहना था कि एक फूड आर्मी बनाओ, एक पूरी सेना बनाओ जो कि फूड की जो है मतलब निर्भरता को खत्म करेगी, हमारे लिए आत्मनिर्भर बनाएगी। उसके लिए कहना था कि एग्रीकल्चर और डेयरी प्रोडक्शन को कई गुना बढ़ा देगी ये फूड आर्मी जो है। तो इस तरह से उन्होंने एग्रीकल्चर पे काफी काफी सारे अपने जो है बात की, क्योंकि वो तो गांव में उनका दिल बसता था। गांधी जी के तरह वो कुटीर कुटीर उद्योग, लघु उद्योग इसके समर्थक थे, छोटे छोटे स्मॉल मशीन से। तो उन्होंने काफी सारे, क्योंकि उनका इंडियन Socialism था, आप याद रखिए यूरोप का नहीं है, यहाँ तो गाँव में लोग बसते हैं। देन उनका सोशल यदि एजेंडा देखिएगा तो जो मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि 100 में 60, उन्होंने नारा दिया 100 में 60, तो ये तो मैंने आपको बता चुके हैं। इसके अलावा उन्होंने कहा कि जो फॉरेस्ट का मैनेजमेंट जो है वो ट्राइबल कोऑपरेटिव के द्वारा होना चाहिए, क्योंकि ट्राइबल लोग फॉरेस्ट को समझते हैं, उनका एक कोऑपरेटिव बनाओ, वही लोग फॉरेस्ट का मैनेजमेंट करें, ये जो फॉरेस्ट ऑफिसर करते हैं वो गलत है। देन इंसेंटिवाइज करो इंटरकास्ट मैरिज को, यदि कोई इंटरकास्ट मैरिज करता है उसको जॉब दो, उसको एजुकेशन में बेनिफिट दो, जिससे कि लोग इंटरकास्ट मैरिज करें, जाति टूटेगी इससे। एबॉलिश करो प्रिविलेज स्कूल को, इंग्लिश स्कूल खत्म करो, जितने बोर्डिंग स्कूल खत्म करो, जितने पब्लिक स्कूल है उसको खत्म करो, सब सरकारी स्कूल करो, universal uniform quality free education देसी लैंग्वेज में लोगों को दो, ये उनका विचार था। तो ये उनके प्रोग्रामेटिक एक्शन थे। फाइनली uh, मैंने आपको कहा था कि उन कल्चरल Socialism पे थोड़ी और हम चर्चा करेंगे, क्योंकि बहुत इंटरेस्टिंग है कि किस तरह से उन्होंने एंशियंट इंडिया के जो हीरोज हैं, हीरोइंस हैं, मिथ्स हैं, फेबल्स हैं, स्टोरी हैं, मिथोलॉजी से उन्होंने लेकर के कैसे अपने Socialism को आगे बढ़ाया। Let us see this. उनका कहना था कि अपने पास्ट के कल्चर में कॉन्फिडेंस रखो, उस पर प्राउड करो। यहाँ आप विवेकानंद जी को याद कीजिए, इवन टैगोर को याद कीजिए, तो इससे जो है नेशनल यूनिटी आएगी। ऑफ कोर्स यहाँ पे हिंदू मुस्लिम में थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, दोनों के अपने अपने हीरो अलग अलग हो जाते हैं, ये एक प्रॉब्लम है। And inequality embedded in cultural institution and language. और उनका कहना था कि जो कल्चरल इंस्टीट्यूशन एंड लैंग्वेज में भी जो इनइक्वलिटी है ना, जैसे इंग्लिश और नॉन इंग्लिश, कल्चरल में भी जो है हाई कास्ट हिंदू का अलग कल्चर और लो कास्ट का अलग कल्चर, इन सबको खत्म करो, पॉपुलर कल्चर डेवलप करो जो मासेस के लिए हो। जैसे उन्होंने बोला रामायण मेला हम लगाएंगे, उसमें हर जाति और हर धर्म के लोग शामिल होंगे। देन उनका कहना था कि पॉलिटिक्स और रिलीजन बहुत मिक्स है। यहाँ गांधी जी को आप याद कीजिए, वो भी मिक्स करते हैं, बहुत लोग मिक्स करते हैं। इकबाल मैं आपको पढ़ाऊंगा, वो भी मिक्स करते हैं पॉलिटिक्स रिलीजन को। उनका कहना था कि politics is nothing but short term religion, कम समय के लिए एक रिलीजन ही है पॉलिटिक्स, और religion is nothing but a long term politics. अब इसमें मैं चर्चा नहीं कर रहा हूं। Culture set terms for politics, उनका कहना था कि पॉलिटिक्स का एक जनरल जो ओवर आर्किंग जो बेस है वो कल्चर देता है, और पॉलिटिक्स जो है वो कल्चर को रीजनरेट करता है। इस पे भी मैं चर्चा नहीं कर रहा हूं, लेकिन सब बहुत ऑब्वियस है। आपको मैंने पॉलिटिकल कल्चर पढ़ाया है, कैसे जो जनरल कल्चर होता है उससे पॉलिटिक्स अफेक्टेड होती है, और पॉलिटिक्स खुद जो जनरल कल्चर को रिक्रिएट करता है।
देन उनका कहना था कि स्ट्रेंथन करो पॉपुलर कल्चर को अगेंस्ट फ्यूडल कल्चर। मैंने आपको बताया ना कि फ्यूडल कल्चर क्या है, या, या फेडरलिज्म जो कह लीजिए कल्चर में, जैसे कि आपका कोई ऐसा रीति रिवाज जिसमें कि केवल एरिस्टोक्रेसी झलकती हो, और एक जो मास मेला लगता है जिसमें दुर्गा पूजा जैसे हो रही है, सब लोग जा रहे हैं, इन दोनों में फर्क समझिए। और कैसे राजा या जमींदार जो है कैसे मंदिर में जाके पूजा करते हैं प्राइवेट में, तो उस टाइप की जो है, तो उनका कहना था कि फेडरल कल्चर जो है उसको हटाओ, पॉपुलर कल्चर को लाओ, उससे नेशनल इंटीग्रेशन बढ़ेगा, सेंस ऑफ वननेस बढ़े, वननेस बढ़ेगा। Politics which could feed stomach and soul, उनका कहना था कि पॉलिटिक्स केवल पेट की क्षुधा बुझाने के लिए नहीं है, ये दिमाग को शांत करने के लिए भी है, तो कल्चर का भी ध्यान पॉलिटिक्स को रखना पड़ेगा। उनका कहना था कि जहां तक कल्चर की बात है तो बगल में मत झांको, मतलब ये नहीं कि कोई बगल में कर रहा है, मतलब कि बांग्लादेश में कुछ हो रहा है तो इंडिया में ले आओ, बगल के कंट्री में चाइना में हो रहा है तो इंडिया में ले आओ, इस तरह नहीं, बगल के सिविलाइजेशन या कल्चर में मत झांको, ना ही बैकवर्ड पीछे मुड़ के मत देखो, पास्ट अपने ही पास्ट में बहुत मत जाओ, आगे फॉरवर्ड लुकिंग रखो, इमिटेट मत करो, किसी की नकल मत करो। शैलो मॉडर्निज्म के हम ये कपड़े पहन लेंगे और western and western thought English, तो उससे हम बहुत कल्चर्ड हो जाएंगे, ये गलत है। अब उन्होंने कैसे जो इंडियन फैबल्स और मिथ को यूज किया, उन्होंने देखिए, उन्होंने कहा कि जो इंडियन औरत है ना, उसका आदर्श उनको द्रौपदी को बनाना चाहिए, जो कि लड़ जाती थी मर्दों से अपने अधिकार के लिए। सीता सावित्री ऐसे उनको दबे कुचले नहीं रहना है, जिनको कि आग, आग से गुजरना पड़ा। सेक्रीफाइस जो है नचिकेता की स्टोरी में आपको बता नहीं पा रहा हूं, वो सेल्फ सेक्रीफाइस को दर्शाता है। उन्होंने अपने को पूरा उत्सर्ग कर, उत्सर्ग कर दिया और वो खुद यम के पास चले गए थे, ये उपनिषद में है। तो नचिकेता की तरह से वो सेक्रीफाइस की बात करते हैं। वो राम को जो है एक मर्यादा पुरुषोत्तम मानते हैं कि कैस, किस टाइप का जो है पर्सनैलिटी कैसे कंट्रोल्ड हो सकती है, टेम्परेंस में हो सकती है। राम को वो नॉर्थ साउथ यूनिटी, क्योंकि नॉर्थ से आकर के लंका जाते हैं तो नॉर्थ साउथ यूनिटी का वो एक प्रतीक मानते हैं। कृष्ण को वो ईस्ट एंड वेस्ट, क्योंकि द्वारका से मथुरा तो ईस्ट एंड वेस्ट का वो जो है जो यूनिटी का प्रतीक मानते हैं। कृष्ण को वो उन्मुक्त व्यक्तित्व का रिप्रेजेंटेटिव मानते हैं और शिव को वो जो है असीमित व्यक्तित्व, अनडायमेंशनल जो है पर्सनैलिटी मानते हैं, और इन तीनों को वो अपनाने के लिए हम लोगों को कहते हैं। वो वशिष्ठ वर्सेस वाल्मीकि भी करते हैं, यहाँ मैं चर्चा नहीं कर रहा हूँ। वशिष्ठ को वो कंजर्वेटिज्म का प्रतीक मानते हैं इंडियन सिविलाइजेशन में, तो वाल्मीकि को लिबरलिज्म का। वो इवन नदियों को भी जो है अपने Socialism से जोड़ते हैं। उनके अनुसार से गंगा सरयू रिवर सिंबलाइज करता है ड्यूटी को, तो यमुना रंग रास, यमुना, यमुना और उसके ट्रिब्यूटरी रंग और रास को जो है निरूपित करते हैं। इसके अलावा जैसा मैंने आपको बताया कि रामायण मेला की वो बात करते हैं, चित्रकूट में उनका लगाने का प्लान था। उनका कहना था कि ये एक मेला ऐसा होगा जैसा वो कर नहीं पाए, जिसमें कि इवन विभिन्न धर्म के लोग आएंगे, वो अपने फोक जो उनकी फैबल्स है, स्टोरीज हैं रामायण टाइप का, उसको दर्शाएंगे। हर इंडिया में हजारों तरीके से रामायण को खेला जाता है, वो हजारों तरीके से रामलीला होगी। उससे एक दूसरे प्रदेश में हम जानेंगे कि साउथ में रामायण कैसे मनाई जाती है, नॉर्थ ईस्ट में कैसे मनाई जाती है, राम की क्या परिकल्पना है, रावण की क्या है। तो रामायण, रामायण मेला उनका वो एक विजन था जिससे कि पॉपुलर कल्चर डेवलप होगा, ऐसे मेलों की बात वो करते थे। आप याद कीजिए कि आगे काफी सारे इस पे जो है हुई है रिसर्च की, इसका बहुत योगदान है इस तरह के पॉपुलर कल्चर को डेवलप करने के लिए मेलों का। देन मैंने आपको उनका यूनिवर्सलिज्म बताया, कैसे वो वर्ल्ड गवर्नमेंट की बात करते हैं, कैसे वो जो है वर्ल्ड डेवलपमेंट बैंक की बात करते हैं, कैसे वो कहते हैं कि अप्रोक्सीमेशन ऑफ ह्यूमन काइंड होना चाहिए, नेशन नेशन के बीच में समता होनी चाहिए, पूरा ह्यूमन काइंड में cultural unity, unity of religion होनी चाहिए। तो ये उनका यूनिवर्सलिज्म था, लेकिन कॉस्मोपॉलिटिज्म नहीं था। देखिए कॉस्मोपॉलिटियनिज्म क्या होता है जो टैगोर में थी, उसमें व्यक्ति व्यक्ति सोचता है कि हम एक हैं। इनका कहना था एक नहीं है, हमारी कल्चर अलग है, हमारा रिलीजन अलग है, सभ्यता अलग है, लेकिन समता होनी चाहिए। अनेक होते हुए भी जो है हम एकता रख सकते हैं। ये दोनों में अलग है, यूनिवर्सलिज्म विदाउट कॉस्मोपॉलिटनिज्म। ये स्लाइड तो मैंने जस्ट आपको नोट कर दिया है क्योंकि मैंने एनिमेट कर दिया है। ये सारे स्लाइड केवल इसलिए कि आप इसको रोक करके आप देख पाए। यदि हम उनके प्रॉस एंड कॉन्स देखें थॉट के, मैंने इतना आपको डिस्कशन किया। प्लसेस तो बहुत सारे प्लसेस हैं, जैसा मैंने आपको बताया कि एकदम एक न्यू वर्जन ऑफ Socialism उन्होंने दिया जो मल्टी डायमेंशनल थी। कैसे उन्होंने इंटरनल एक्सटर्नल इक्वलिटी की बात की, मटेरियल स्पिरिचुअल इक्वलिटी की बात की, और किस तरह से वो पूरे नवजागरण, पूरे सिविलाइजेशन का वर्ल्ड का लाना चाहते थे। तो ये एक बहुत ही व्यापक विचार था। देन उन्होंने किस तरह से कास्ट, क्लास, जेंडर, लैंग्वेज को इंटरसेक्ट किया। वो केवल कास्ट को नहीं लिया उन्होंने, जिनको के बाद में अप्रोप्रिएट किया गया। सब लोग भूल गए उनके अनुयायी की वो जेंडर की बात उतनी ही पुरजोर ढंग से करते थे जितना कि कास्ट की, क्लास की, लैंग्वेज की, इवन रिलीजन की। जो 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 माइनॉरिटी रिलीजन की बात वो करते थे, उसमें जो दबे कुचले लोग हैं उनको भी रिजर्वेशन की बात करते थे, ये सब लोग भूल गए हैं। His novel analysis of oscillation of caste class, जो मैंने आपको बताया वो तो कितना नोवेल था कि कैसे कास्ट क्लास में बदल जाता है, क्लास कास्ट में बदल जाता है, और हर समाज में ऐसा होता आया है। ये तो एकदम आंख खोलने वाली उनके विचार हैं। उनका जो थ्योराइजेशन था वो एक तरह का थॉट टूल था उनके पॉलिटिकल एक्शंस के लिए। मतलब आप देखिए कि एक्चुअली वो एक पॉलिटिकल कर्मठ कर्मयोगी थे, पॉलिटिकल एक्टिविस्ट थे। वो दिन रात जो है एक्शन करते थे, वो कोई हॉब्स, लॉक, रूसो की तरह कोई विचारक नहीं थे, लेकिन उन्होंने अपनी विचार बनाने के लिए थ्योराइजेशन किया। ये एकदम यूनिक है। गांधी जी ही थोड़ा सा ऐसा कर पाए, कई लोग मतलब ऐसा नहीं कर पाते हैं। तो वो मतलब एक एक्टिविस्ट हो जो कि थ्योराइजेशन भी करे। और उनका जो कॉन्सेप्ट था सप्त रिवॉल्यूशन का या सात सप्त क्रांति का, सेवन रिवॉल्यूशन का, वो बहुत यूनिक था। आपने देखा उसमें पांच तरह की इनइक्वलिटी को वो हटाने की बात करते हैं, प्राइवेसी की बात करते हैं इंडिविजुअल की, और वो एक तरह संपूर्ण क्रांति लाने की बात करते हैं सिविल डिसोबीडियंस मेथड जो गांधी का था उसको अपना करके। और जैसा मैंने आपको बताया कि कंटेम्प्रेरी पॉलिटिक्स में जो है उनकी लीगेसी, मुझे तो लगता है कि उनको ज्यादा अहमियत रखती है इवन गांधी, नेहरू और अंबेडकर। ये मैं उनको नीचा दिखाने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, ये तो बहुत बड़े लोग थे और लोहिया इससे काफी बड़े मतलब विचारक ये लोग थे, लेकिन ये रिलीवेंस यदि आप देखिए कि आज की जो पॉलिटिकल पार्टी है वो जो अप्रोप्रिएट करती है लोहिया जी के विचारों को आगे बढ़ाती है, तो वो उनकी ज्यादा जो है अहमियत अभी के पॉलिटिकल रियल पॉलिटिक्स में है। माइनसेस भी उनके कई सारे आप गिना सकते हैं। उनका जो व्यू था अंग्रेजी हटाओ का, वो थोड़ा एक्सट्रीमिज्म था। हिंदी को वो थोपते हुए नजर आते हैं कई नॉन हिंदी प्रदेशों पे। उनका कहना था देवनागरी लिपि में ही सभी लोग लिखें, एक राष्ट्रभाषा बने, ये तो अच्छी बात है, लेकिन वो आप जानते हैं इंडिया में क्या प्रॉब्लम होती है। इसके अलावा वो नॉर्थ ईस्टर्न और अदर जो कल्चर थे उसको वो इंडियन मेन स्ट्रीम कल्चर में जो मिलाने की बात करते हैं उसको कई लोग एसिमिलेटिव एस्पेक्ट जो अच्छा नहीं माना जाता है कि वो यूनिटी इन डाइवर्सिटी को काटती है, इसलिए भी उसको लोग बुराई करते हैं। उनका जो एंटी कांग्रेसिज्म था वो कहीं ना कहीं इमोरल अलायंसेस को जन्म दिया। उस समय भी उनको हाथ मिलाना पड़ा जनसंघ से, जो आज भी चल रहा है। आप देखिए यूपी में एसपी और बीएसपी बिना किसी वैचारिक तालमेल के हाथ मिलाती है, कल बीजेपी को हराना है। तो अभी क्या हुआ है, एंटी बीजेपीज्म हो गया है। और ये जब भी आप एंटी होती है तो केवल एंटी के बेसिस पे जब हाथ मिलाते हैं तो इमोरल अलायंसेज होता है पॉलिटिक्स में, जो कि चली जा रही है। तो शायद ये उनको लोग बुराई करते हैं, वैसे उनमें उसमें उनका कोई खास दोष है नहीं। इंडो पाक फेडरेशन की उन्होंने बात की, उन्होंने कहा कि इंडिया पाकिस्तान का जो पार्टीशन है उसको हटा देना चाहिए, तो एक तरह का यूटोपिक आइडिया था, उसकी लोग बुराई करते हैं। पॉलिटिकल एक्सट्रीमिज्म, वो तो खुद बोलते थे मैं एक पॉलिटिकल एक्सट्रीमिस्ट हूं, तो इसको भी लोग कहते हैं कि ये तो एनार्किज्म टाइप का हो जाता है। उनके जो आइडिया थे जो कास्ट बेस्ड पॉलिटिक्स का, जिसको कि आगे बढ़ाते हैं अभी जितने उनके आरजेडी हो चाहे जो एसपी हो, जेडीयू हो, सब जो कास्ट बेस्ड पॉलिटिक्स की जो राजनीति हुई एटीज के बाद, उसमें कहीं ना कहीं गलत ढंग से लोहिया को अप्रोप्रिएट किया गया। ये इस पे काफी चर्चा हो सकती है, लेकिन फिर भी ये उसकी कोई बुराई मानते हैं लोग कि उन्होंने जो रिजर्वेशन की बात की बैकवर्ड क्लास के लिए, वो मंडल कमीशन के फॉर्म में आया, उससे समाज में काफी और भी चीजें प्रॉब्लम पैदा हुई। उनके जो डॉक्ट्राइन है या थ्योरीज हैं वो एक तरह का समझिए ब्रॉड पेंटिंग, ऐसे मकबूल फिदा हुसैन की लोग कहते हैं, उस टाइप की पेंटिंग जैसी दिखती है, एकदम ब्रॉड कूचों से, लेकिन उसके अंदर यदि आप झांकेंगे ना तो आपको खोखलापन दिखाई पड़ेगा, क्योंकि वो होना भी है, क्योंकि वो कोई पॉलिटिकल थिंकर नहीं थे। उनके व्हील्स ऑफ हिस्ट्री को लीजिए, चाहे उनके चौखंबे राज को लीजिए, वो उसके अंदर आप बहुत ज्यादा ब्लूप्रिंट नहीं देखेंगे, बहुत डिटेलिंग नहीं देखेंगे, फ्लैश आउट नहीं देखेंगे, एक स्ट्रक्चर देखेंगे, लेकिन उसको उन्होंने बहुत ज्यादा डिटेलिंग नहीं किया, ये उनकी बुराई मानी जा सकती है। So these are the pros and cons of Lohia's thought. No doubt कि he was a great political कर्म योगी, जिनकी की मॉडर्न टाइम में बहुत अहमियत है, अभी भी वो बहुत ज्यादा रिलेवेंट है। डियर स्टूडेंट्स, ये रेफरेंसेस हैं, आप देख सकते हैं। बुक्स मैंने दिए हैं जो DU की रीडिंग लिस्ट है, और ऑनलाइन मैंने थोड़े ही दिए हैं, मैंने इससे काफी ज्यादा जो है रेफर किया है। आपको पता है कि मैं बहुत सारे सोर्सेज से देखता हूं, तो कुछ यहाँ पे मैंने आपके लिए दिया है।
And thanks for watching. यदि आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, मेरे पैशन को बनाए रखने के लिए कमेंट्स कीजिए, आप कमेंट करते भी हैं, थैंक यू फॉर दैट। और अब तो आपका अपना वेबसाइट है POL SCIENCE HELP डॉट इन, उस पर जाइए, वहां पे इसकी पीडीएफ मिलेंगे, ईमेल कीजिए, आप करते भी हैं, थैंक यू फॉर दैट, मैं उसका जवाब दूंगा। टेलीग्राम चैनल, ट्विटर से भी आप हमसे जुड़ सकते हैं। So thank you, be safe, be happy, see you next week, bye.